क्या आप घर के लिए या फिर ओफिस के लिए कोई स्क्यूरिटी कैमरा खरीदना चाहते हो तो आज मैं डिस्कुस करूँगा कि आपको कौन सा कैमरा खरीदना चाहिए मैं जब कर स्वागत है मैं सुनल कमाराज फिर से आपके लिए लेकर हाज रहा हुँ एक इंट्रेस्टिंग वीडियो आज मैं बात करूँगा दो कैमरा के बारे में इन दोनों कैमरा में हमें देखने को मिलते हैं और कौन सा कैमरा हमारे लिए फाइदे मंद रहेगा तो वह सबी बाते जानने के लिए देखते रहे इस वीडियो को तो चलिए अब हम इन दोनों camera को compare कर लेते हैं कि किस तरह है कि यह camera रहते हैं उससे पहले मैं आपको introduce करा देता हूँ इनके model name से दसल जो मेरे पास यह camera है इसका model name रहता है M.I. Home Security Camera Basic जबकि मेरे पास जो दूसरा camera है उसका model name रहता है M.I. Home Security Camera 360 तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इनके price के बारे में जो मेरे पास यह basic camera है दसल इसका price रहता है 1799 रूपय यानि की 800 रूपय जबकि जो दूसरा camera है 360 rotation वाला इसका price रहता है 2699 रूपय यानि की 2700 रूपय वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताओंगा की इनका sale के अंदर क्या rate हमें मिल जाता है और कितनेTPs में हमें देखने को मिल जाएंगे तो चलिए आप हम बात कर लेते हैं इनकी camera के बारे में इस camera में back side में हमें speaker देखने को मिल जाता है दूसरा जो हमारा 360 camera है उसमें भी speaker देखने को मिल जाता है तो चलिए इसको आगे की तरफ गुमा लेते हैं तो चलिए अब हम चलते हैं इसके next feature की और तो इसमें एक notification light हमें देखने को मिल जाएगी जो दोनों ही camera में रहती है जब ये connect हो जाता है तो वो blue light always on रहती है अगरी वो disconnect हो जाता है तो वो blue light blink करती है तो ये हमें जुरूर ध्यान रगना है क्योंकि कई बार हम connect करके रखती ह है और ये बीच-बीच में disconnect हो जाता है तो इस तरह ही problem हमें network issue के आने के कारण देखने को मिल जाती है और जो हमारे पास ये notification light हमें मिलती है इस camera में इस notification light को हम बंद भी कर सकते हैं ताकि कोई अगर आए वो ये ना समझे कि ये camera own है या off है बंद करके हम इसको use में ला सकते है चलिए अब हम चलते हैं इसके next feature की और तो इन camera में हमें night vision भी देखने को मिलेगी तो night vision कभी मैं आपको video recording last में show करूँगा कि किस तरह हैं कि हमें quality देखने को मिल जाती है तो चलिए अब हम चलते हैं कि हमें कितने GB तक memory card को insert कर सकते हैं तो उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं memory card का slot दरसल इस camera में जो हमारे पास basic camera है इस साइड में memory card को insert कर पाएंगे जो की रहता है up to यानि की चोस्ट GB तक जो हमारा 360 camera है उसको हम कुछ उपर की तरफ rotate करके अपने mobile phone से या फिर हाथ से भी हाथ से मैं आपको prefer नहीं करूँगा कि आप इसको उपर की memory card insert कर पाते हैं जो कि हम नाकुन की मदद से या फिर अगली की मदद से अगर आदर प्रेस करेंगे तो यह बाहर निकल खरा जाएगा दोरों में functionality से रहती है memory card डालने की तो चलिए हम चलते है next feature की और तो अब हम बात कर लेते हैं कि कितने pixel में video record करता है दरसल दोनों ही हमा नहीं पर place कर पाएंगे तो हम इसको घुमा नहीं पाएंगे जबकि जो हमारा camera है 360 वाला उसको हम कुछ इस तरह से घुमा सकती है उपर नेचे वीडियो देख सकती है या फिर माली जी मुझे कोई ही ऐसी जगाना है जहां पर मुझे rotation की जूरुत पड़ती है तो उस जगह पर मैं इसको असानी से लगा सकता हूँ और इसमें एक अच्छी बात मुझे ये भी देखने को मिली कि इसको मैं hang कर पाता हूँ नीचे की तरफ से तो जबकि हमारा जो basic camera है इसमें hang करने के लिए कोई option हमें देखने को नहीं मिलता यानि कि इसको मैं hang नहीं कर पाऊंगा इ या फिर किसी shelf पे या फिर table पे ही place कर पाऊंगा तो ये negative point हमें basic camera में देखने को मिल जाता है तो अब हम बात कर लेते हैं इन दोनों ही camera के wide area के बारे में कि कितना हमें area cover करके देंगे या फिर कितनी wide area में record करेंगे दरसल जो हमारा basic camera है ये थोड़ा update है इस मामरे में तो द personality मुझे इस camera में काफी अच्छी देखने को मिली क्योंकि ये काफी area cover करेगा माल लेजिए जो हमारा 360 camera है वो इतना area cover कर रहा है तो हमारा basic camera है वो थोड़ा इससे जादा area cover करेगा तो ये मुझे एक काफी अच्छा option या फिर update इसमें देखने को मिला तो चलिए हम बात कर द हमें 300 गटा के इसका price रखा है 25 तो इस price में हमें काफी अच्छी camera देखने को मिल जाते हैं तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि हमें कौन सा camera ख्रीज़ना चाहिए वैसे तो आप वीडियो देखके अंदाजा लगा ही लिया होगा कि आपके requirement के according कौन सा camera fit बैठता है फिर भी मैं आपको overview दे देता हूँ कि इनमें हमें क्या का difference जो major difference है वो देखने को मिलता है अगर मैं बात करूं basic camera के बारे में तो इस camera में हमें सिर्फ दो ही advantage देखने को मिलती है पहली रहती है कि इसका price काफी कम है हमारे 360 camera से और दूसरी ये कि जो इसका angle है 130 degree है as compared to this इसमें हमें 110 degree angle देखने को मिलता है तो ये दो advantage इस camera की रहती है बाकि इसमें disadvantage ये है कि हम इसको कहीं भी hang नहीं कर सकते इसको हम कि दीवार पर ही place कर पाएंगे या फिर किसी self पर ही place कर पाएंगे तो आप अपनी requirement का recording इसको खृष सकते हैं अगर आपकी requirement कुछ इस तरह की रहती है अब हम बात कर लेते हैं 360 camera के बारे में दसल इस camera को हम कहीं भी hang कर पाएंगे यानि कि कुछ इस तरह से हम इसको लगा सकते हैं कहीं भी अगर मैंने किसी दिवार के या से तो इसमें ये option काफी अच्छा देखने को मिल जाता है तो इसका price थोड़ा ज़्यादा रहता है इसको functionality के according बाकि आपको पता लगी गया होगा कि कौन सा camera आपकी requirement के according फिट रहेगा अगर आप इन camera को खृतना चाहते हो तो description box में link provide किये गई है वहां से जाके आप इन camera क असानी से खरे सकते हो तो उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी फायदे मन लगी तो इस वीडियो को share कीजिए like करना नहीं बोले और कुछ इस तरह हैं कि interesting वीडियो देखने के लिए हमारे channel the musical hacker को subscribe करना नहीं बोले तो आप देख रहे थे musical hacker हसते रहे हसाते रहे